नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं JIB और किंग्स 11 दोनों ही टीमों के बीच खेले जाने वाले आज के तीसरे t10 मुकाबले को। वहीं लीग स्टेज का ये लास्ट मुकाबला होने वाला है। दोनों ही टीमों ने चार चार मुकाबले अभी तक खेल लिए हैं। तो दोनों ही टीमों के यदि बैटिंग ऑर्डर पर अपन नजर डालें, दोनों ही टीमों ने दोस्तों अब तक अपने जो पाँच टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं इनमें कोई भी फेरबदल नहीं किया है। इसका मतलब ये है कि एक सीक्वेंस के हिसाब से ये बैटिंग ऑर्डर उतार रहे हैं और साथ साथ दोस्तों इस बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से हम अपनी स्मॉल लीग और हेड टू हेड लीग है दोस्तों आराम से टीम तैयार कर सकते हैं। लेकिन यदि बात करें अपन ग्रैंड लीग के बारे में दोस्तों, ग्रैंड लीग को आपको JIB के फेवर में टीम तैयार करके चलना है और ऐसे में आप सिर्फ दो फेज में अपनी टीम तैयार करें, क्योंकि JIB की टीम अभी तक तीन मुकाबले जीती है और मात्र एक ही मुकाबला हारे हैं। दोस्तों ऐसे में आप ध्यान दीजिएगा, उनके विकेटों की संख्या काफ़ी कम रही है पिछले तीन मुकाबलों में, यानी देखें तो मात्र तीन मुकाबलों में तीन ही विकेट गिरे हैं। तो दोस्तों इस इस फेज के हिसाब से ही आपको टीम तैयार करनी है। यानी दोस्तों एक एक टीम आपको ऐसी तैयार करनी है जिसमें आप हाई स्कोरिंग की उम्मीद करते हैं, जिसमें एक और दो ही विकेट गिरने वाले हैं, और एक टीम आपको ऐसी तैयार करनी है जिसमें स्कोर एवरेज रहने वाला है, यानी अस्सी पचासी के आसपास, और ऐसे में छः से सात विकेट गिर जाएंगे। तो इस तरह से यदि आप ग्रैंड लीग की टीम आज तैयार करते हैं तो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद रहने वाला है। यदि kin 11 पहले बल्लेबाजी करता है तो आप लो स्कोरिंग मुकाबले की उम्मीद यहाँ पर कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं अपन, सबसे पहले बात करेंगे वेन्यू के बारे में दोस्तों। तो जेसीसी ब्रेशिया क्रिकेट ग्राउंड में ये पूरा टूर्नामेंट चल रहा है, ये मुकाबला भी वहीं पर खेला जाना है। पिच एकदम बैलेंसिंग एक बार फिर देखने वाली है, क्योंकि ये एक आर्टिफिशियल विकेट होता है, मैट के ऊपर ये सारा टूर्नामेंट करवाया जाता है। तो ऐसे में दोस्तों उम्मीद यही रहती है स्कोर ज़्यादा बनेगा, लेकिन दोस्तों फिर भी विकेटों की संख्या हमें देखने को मिलती है। एवरेज स्कोर की बात करें तो नब्बे के आसपास हमें स्कोर दिखने वाला है। कब? जब kin 11 पहले बल्लेबाजी करता है। लेकिन JIB यदि पहले बल्लेबाजी करता है दोस्तों दो फेज हमें देखने को मिलेंगे। एक तो दोस्तों स्कोर अस्सी पचासी के आसपास दिखेगा, वहीं दोस्तों हो सकता है एक स्कोर हमें एक सौ तीस के आसपास देखने को मिले। तो इन दो फेजों में दोस्तों स्कोर आज के मुकाबले में होने वाला है। दोनों ही टीमें दो हज़ार बीस में एक बार आमने सामने हो चुकी हैं, हालांकि उस मुकाबले को kin 11 ने जीता है। पर यदि बात करें पिछले पांच मुकाबलों के बारे में तो JIB ने इस टूर्नामेंट में तीन मुकाबले जीते हैं और मात्र एक ही मुकाबला हारा है। पिछले पांच मुकाबलों में से चार जीते हैं और एक मुकाबले में इन्हें हार मिली है। वहीं kin 11 की बात करें तो इस टूर्नामेंट में दो मुकाबले जीते हैं और दो मुकाबलों में इन्हें हार मिली है। यदि दोनों ही टीमों के टूर्नामेंट में स्कोर्स पर नजर डालें दोस्तों तो लगभग लगभग देखा जाए तो JIB इसमें आगे निकल जाती है और एक सौ अट्ठावन रन दोस्तों टूर्नामेंट का हाईएस्ट स्कोर JIB टीम ने ही बनाया है। अब यदि बात करें अपन दोनों ही टीमों के playing 11 के साथ साथ बैटिंग ऑर्डर और PLAYER stats के बारे में, तो इसके पहले दोस्तों आपको बता दें फाइनल अपडेट के लिए आपको TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन करना रहेगा। डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिल जाएगा फाइनल टीम। और दोस्तों यदि कोई चेंजेस टीम में होते हैं तो इसकी जानकारी भी हम आपको TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड करा देंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट हुए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस आप सिर्फ इसलिए कर दें क्योंकि दोस्तों हमारा फोकस सबसे ज़्यादा t10 क्रिकेट पर रहता है और इसकी सबसे ज़्यादा वीडियो हम आपके लिए लेकर आते हैं। वीडियो को अब अंत तक जरूर देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल खास करके हेड टू हेड और स्मॉल लीग में रहने वाली है। ग्रैंड लीग में दोस्तों सेम स्टेट्स रहने वाले हैं, जिसका हमने आपको कंडीशन बता दी है किस कंडीशन के हिसाब से आपको ग्रैंड लीग की टीमें तैयार कर कर आज चलना है। तो शुरुआत करते हैं, सबसे पहले बात करेंगे जन्ना ब्रेशिया के बारे में। दोस्तों निसार अहमद और फ़हीम नसीर दोनों ही बल्लेबाज टीम के लिए ओपन कर रहे हैं। निसार अहमद विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको देखने वाले हैं, तो इसका मतलब इनका सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज आज काफ़ी हाई जाने वाला है क्योंकि सामने वाली टीम के विकेट कीपर में कोई खास दम नहीं है। अब बात करें इनके स्कोर्स के बारे में, तो पिछले दोनों मुकाबलों में अच्छा स्कोर इन्होंने किया है, इसलिए आप इन्हें आराम से टीम में अपनी शामिल कर कर चल सकते हैं। बात करेंगे फ़हीम नसीर के बारे में। दोस्तों ये एक t20 इंटरनेशनल प्लेयर भी है, इटली के लिए ये खेलता है। ऐसे में बात करें पहले मुकाबले में टीम ने इनको ड्रॉप किया, लेकिन इसके बाद आप देख सकते हैं 40, 68 और दो सौ छत्तीस रन, यानी देखें बड़े बड़े स्कोर खड़े किए हैं। वहीं दो ओवर कंप्लीट भी कर रहे हैं। इसका मतलब ये एक ऐसा प्लेयर है जिन्हें हम आराम से हेड टू हेड स्मॉल लीगों में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर कर चल सकते हैं। नंबर तीन पर शाहरुख नवाज आने वाले हैं। पिछले मुकाबले में इनको बैटिंग नहीं मिली है क्योंकि पिछले मुकाबले में एक भी विकेट JIB का नहीं गिरा था, तो ऐसे में इनके पहले तीन मुकाबलों में इनके भी ठीक ठाक स्कोर रहे हैं। नंबर तीन पर ये बल्लेबाजी कर रहे हैं, तो ऐसे में हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। बात करेंगे अहमद हसन के बारे में। दोस्तों पहले मुकाबले में टीम ने इनको प्लेइंग नहीं दी है, लेकिन इसके बाद नंबर चार पर इन्होंने बैटिंग की है और पिछले दोनों मुकाबलों में इन्हें बैटिंग क्यों नहीं मिली है, क्योंकि दोस्तों लास्ट मुकाबले में कोई विकेट नहीं गिरा, इसके पहले मात्र एक विकेट गिरा था। तो ऐसे में दोस्तों बात करें यदि पहले पहले प्लेइंग करती है JIB की टीम तो आप इनको ले सकते हैं, यदि बाद में प्लेइंग करती है तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं और इनके नीचे के जो बल्लेबाजी बल्लेबाज हैं इनको आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। अब बात करें रिजवान मोहिउद्दीन के बारे में। दोस्तों ये आपको रिजवान मोहम्मद के नाम से दिखने वाले हैं, तो इन्हें आप ड्रॉप करें क्योंकि बल्लेबाजी में भी कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। पाँचवें नंबर पर बैटिंग कर रहे हैं, इसका मतलब मौका इनको नहीं मिलेगा और बॉलिंग ये कर नहीं रहे हैं। अब बात करें रिजवान तनवीर के बारे में, तो ये प्लेयर भी ड्रॉप करने वाला प्लेयर है। इसके अलावा दोस्तों हम आएंगे इमरान मोहम्मद के पास में। लगातार दो ओवर ये कंप्लीट कर रहा है और पिछले तीनों मुकाबलों में एक एक विकेट निकाल कर टीम के लिए दिए हैं और इस टूर्नामेंट से पहले भी दोस्तों 40 मुकाबलों में बहत्तर ओवर फेंके हैं और 19 विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। सामने किंग्स इलेवन की टीम है, मतलब उस टीम के विकेट ज़्यादा गिरेंगे, तो ऐसे में आप JIB के बॉलर्स पर अच्छा फोकस कर कर चल सकते हैं। दोस्तों हो सके kin 11 यदि पहले बल्लेबाजी करता है तो आप बॉलर्स को भी vice captain vice captain JIB के बना सकते हैं। अब बात करें फारिद गुलाम के बारे में, तो दोस्तों आप ये इस प्लेयर को मतलब एक तरह से ये प्लेयर ग्रैंड लीग का प्लेयर है, यानी देखा जाए तो small league head to head league का प्लेयर नहीं है। वहाँ पर यदि हम लेते हैं तो ये हमारे लिए रिस्क रहने वाली है। हालांकि अभी तक चार ओवर तीन मैचों में फेंके हैं दोस्तों, एक पिछले मुकाबले में इन्होंने बॉलिंग नहीं की है। अब बात करें सदाद अली के बारे में, आराम से आप ड्रॉप कर कर चलें। लेकिन अब बात करेंगे हसन अली के बारे में, तो ये प्लेयर आपको हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में शामिल करना है। विकेट टेकर ये बॉलर है, तीन मुकाबले खेले हैं और चार विकेट अपनी टीम के लिए निकाल कर इन्होंने दिए हैं। दोस्तों दो दो ओवर ये प्लेयर कंप्लीट कर रहा है। निश्चित तौर पर आप इस प्लेयर को भी ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर कर चल सकते हैं। नीचे आते दोस्तों मुदस्सर हुसैन को छोड़ दें, आप फैजल शब्बीर के बारे में बात करेंगे तो ये प्लेयर दो ओवर कंप्लीट कर रहा है और चार विकेट अभी तक अपनी टीम के लिए निकाल कर दे चुका है। यानी देखें दोस्तों तो तीन बॉलर हमें काफ़ी अच्छे मिले हैं जिन्हें आप अपनी टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। अब बात करेंगे रुखसार अहमद के बारे में। दोस्तों आप देख सकते हैं पिछले ही मुकाबले में दो ओवर फेंकने के बाद चार विकेट निकाले हैं और इसके पहले दो मुकाबले खेले हैं, दो विकेट निकाले हैं। इसका मतलब ये प्लेयर हमारे लिए और भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों हेड टू हेड स्मॉल लीगों में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर कर चल सकते हैं। अब बात करेंगे दोस्तों बेंच स्ट्रेंथ के बारे में, तो यहाँ से यदि किसी प्लेयर को playing 11 मिलती है तो इसकी जानकारी हम आपको TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड करा देंगे, क्योंकि दोस्तों इसमें भी काफ़ी कुछ ऐसे प्लेयर हैं जो अच्छा परफॉर्मेंस अभी तक करते हुए आए हैं। अब बात करें यदि किंग्स इलेवन की टीम के बारे में, तो इनका भी बैटिंग ऑर्डर लगभग सेम रहा है। इन्होंने भी अपने बैटिंग ऑर्डर में किसी प्रकार का परिवर्तन अभी तक नहीं किया है। kin 11 के पास दोस्तों कुछ प्लेयर ऐसे प्लेयर हैं जो एक तरफा मुकाबले को कर सकते हैं, तो इसका भी ध्यान रखकर आप ग्रैंड लीग की टीम तैयार करें। जैसे कि दोस्तों विभोर यादव हैं, विकास कुमार हैं, ये ऐसे प्लेयर हैं दोस्तों जो एक तरफा स्कोर कर कर चल सकते हैं। अब बात करें सबसे पहले विकास कुमार के बारे में, तो चारों मुकाबलों में टीम के लिए इन्होंने ओपन किया है और दोस्तों इनका साथ निभाने आए हैं विभोर यादव। दोनों ही बल्लेबाज टीम के लिए लगातार ओपन कर रहे हैं। विकास कुमार की बात करें तो सात रन पहले मुकाबले में, इसके बाद बीच के दो मुकाबलों में सत्ताईस और अठारह रन बनाए हैं। यानी देखें दोस्तों ये भी विकेट कीपर अच्छे हैं, लेकिन देखा जाए यदि दोस्तों मतलब टीम में सेटलमेंट बैठता है तो आप इसे लेकर चल सकते हैं, वरना आप ड्रॉप कर चल सकते हैं, क्योंकि सामने वाली टीम की आज बॉलिंग अच्छी होने वाली है। वहीं अगर बात करें विभोर यादव के बारे में, तो हंड्रेड परसेंट इस प्लेयर को टीम में शामिल करें और हो सके हेड टू हेड स्मॉल लीगों में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करें, क्योंकि दोस्तों देख सकते हैं पहले मुकाबले में बासठ रन नॉट आउट, इसके बाद अठारह, आठ और आठ रन बनाए हैं। पर अच्छी बात यह है कि बॉलिंग दोस्तों दो ओवर कंप्लीट कर रहे हैं और अभी तक पाँच विकेट अपनी टीम के लिए निकाले हैं। तो विभोर यादव हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाता है। दोस्तों अब बात करेंगे सिमरनजीत सिंह के बारे में। जब आप ग्रैंड लीग टीम तैयार कर रहे होंगे तो एक ये एक ऐसा प्लेयर है जिसे आप कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई करें, क्योंकि इंटरनेशनल प्लेयर है। ओवरऑल दोस्तों सैंतीस का इनका एवरेज रहा है। ऐसे में पिछले चार मुकाबलों में स्कोर नहीं हुआ है, लेकिन दोस्तों आपको बता दें इंटरनेशनल प्लेयर है, सैंतीस का एवरेज मेंटेन कर रहा है। यदि आने वाले मुकाबले में दोस्तों स्कोर इनके बल्ले से हमें देखने को मिलने वाला है। निश्चित तौर पर दोस्तों एक टीम आप ऐसी बनाइएगा कि सिमरनजीत के आप स्कोर यानी साठ सत्तर के आसपास सोच सकें, क्योंकि आने वाले मुकाबले में निश्चित तौर पर आपको बड़ा स्कोर इनके बल्ले से दिखने वाला है। हालांकि स्मॉल लीगों में आप इस प्लेयर को ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। नंबर चार पर कुलदीप लाल दोस्तों लगातार बल्लेबाजी कर रहे हैं, बॉलिंग भी कर रहे हैं, दो ओवर कंप्लीट करते हैं और अभी तक सात विकेट अपनी टीम के लिए चार मुकाबलों में निकाल कर दे चुके हैं। रन की बात करें तो यही लगभग लगभग स्कोर हमें देखने को मिलने वाला है दोस्तों, पंद्रह से बीस के बीच में ये स्कोर कर कर हमें देने वाले हैं। हालांकि ये प्लेयर देखा जाए तो एक डिफरेंट पिक के तौर पर आप captain vice captain head to head small लीगों में ट्राई कर कर चल सकते हैं। नंबर पाँच के बल्लेबाज जगमीत सिंह है, लेकिन पिछले मुकाबले में नंबर तीन पर ये बैटिंग करने आए थे। दो ओवर ये प्लेयर कंप्लीट करते हैं। बल्लेबाजी में हम इनसे ज़्यादा उम्मीद नहीं करते, लेकिन पिछले मुकाबले में नंबर तीन पर आए थे, उनतीस रन बनाए हैं। इसके पहले इनके बल्ले से ज़्यादा बड़े स्कोर नहीं है। दो ओवर कंप्लीट कर रहे हैं, इसलिए हम इन्हें अपनी टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। अब बात करें जयपाल के बारे में तो हंड्रेड परसेंट आप इस प्लेयर को ड्रॉप करें, क्योंकि पहले दो मुकाबलों में सिर्फ बॉलिंग के बेस पर खेले थे, जिनमें से एक मुकाबले में बॉलिंग की है और पिछले दो मुकाबलों में इन्होंने बॉलिंग नहीं की है, तो बहुत बड़ा रिस्की प्लेयर है, इसलिए आप इनको ड्रॉप कर चलें, खासतौर पर छोटी लीगों में। अब बात करें सर्वजीत की के बारे में तो पिछले तीन मुकाबलों से दो दो ओवर कंप्लीट कर रहे हैं और पिछले दो मुकाबलों में विकेट भी निकाल कर दिए हैं। अब दोस्तों जसविंदर सिंह को आप ड्रॉप करके चल सकते हैं, लेकिन हाँ अब्दुल्ला अब्दुल्ला को आप टीम में शामिल करें, क्योंकि लगातार दोस्तों विकेट ये निकाल रहे हैं। तीन विकेट अभी तक चार मैचों में निकाले हैं, निश्चित तौर पर आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। बाकी ऐसा और कोई प्लेयर टीम में शामिल नहीं है जिसके बारे में हम बात करें। दोस्तों यदि इसमें से किसी प्लेयर को playing 11 में शामिल, मतलब कोई प्लेयर playing 11 में शामिल होता है तो इसकी जानकारी हम TELEGRAM CHANNEL पर आपके साथ शेयर करने वाले हैं। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक अवश्य करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।